नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने देश में तेजी से बढ़ रही गरीबी की एक सर्वे रिपोर्ट शेयर करते हुए केंद्र पर एक बार फिर से निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जो पहले मध्य वर्ग में थे वो अब गरीब हैं, जो पहले गरीब थे अब कुचले जा रहे हैं। कहाँ गए जो कहते थे कि अच्छे दिन आ रहे हैं। इस ट्वीट को शेयर करते हुए राहुल जिस खबर का हवाला दे रहे हैं उसमें एक सर्वेक्षण रिपोर्ट है जिसमें कहा गया है कि भारत में बीते आठ साल में जितनी तेजी से गरीबी की संख्या बढ़ी है उतनी ही तेजी से बढ़ोतरी आज तक नहीं देखी गई है। दरअसल देश में बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी को लेकर आम जनता काफी परेशान है। सरकार चाहे महंगाई पर लगाम कसने के लाख दावे कर रही है, लेकिन ये दावे सच्चाई से कोसों दूर हैं। आसमान छूती जा रही महंगाई की वजह से लोगों के घरों का बजट बिगड़ चुका है और बाजार में दाल, सब्जियों, सरसों के तेल, दूध, कपड़ा, रसोई गैस में लगातार बढ़ रहे दाम ने आम जनता की कमर तोड़कर रख दी है। तो ऐसे में बढ़ती महंगाई को लेकर पूरी तरह से कांग्रेस सरकार को घेर रही है। आज एक बार फिर से Rahul Gandhi ने ट्वीट कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है और उन्होंने ट्वीट में साफ तौर पर लिखा है कि कहां गए वो लोग जो कहते थे कि अच्छे दिन आ रहे हैं।